हलो दोस्तों कैसे हैं आप दोस्तों अक्सर मैं आपके पास सिक्चावर्थी से जोड़ी जानकारी लाते रहता हूं और अभी सबसे जादा जो कमेंट आ रहा हैं यानि कि आप मेरे सुबह के वीडियो या कल के वीडियो देखेंगे तो उस पे मराथा आरक्षन को लेकर जो से फैसलर दिया है कि रिजर्वेशन 50% से ऊपर नहीं जा सकता उसे लेकर कमेंट आ रहे हैं और बहुत से भाई मैं यह जानना चाहरा है कि सर हमारा जो ओवी सी रिजर्वेशन 27% एदि वो कम हो जाता है तो क्या हम चाइन सूची से भार हो सकते हैं तो इस से रिलेटेड मैं मैं बहुत पहले बीडियो ला चुकाऊंगों दोस्तों करीबन आज से 7-8 महीने पहले में बीडियो ला चुकाऊंगों वो 8 महीने पुराना बीडियो में इसमें जोडने वाला हूं जैसे आप स्वयम समझ सकें कि यदि रिजर्वेशन कम होता है तो क्या इस्तिती है क्या वर्तमान में रिजरवेशन जो है वो 27-35 के अनुसारी आपकी वर्ग एको वर्दो की चाइन सुची और पिर्तिक्चा सुची जारी की गई है। वो सब मैंने आपको सरकारी आधियसों के अनुसार उस वीडियो में बताया था। पहले हम यह देख लेते हैं कि सुप्रीम कोट ने क्या डिसिजन दिया है। माराथा आरक्षण को खारिज कर दिया गया है। सबसे बड़ी ख़बर हम आपको देने हैं। तो दोस्तों जैसे आपको मालूम है कि माराथा आरक्षण को खारिज करती है। सुप्रीम कोट ने यह दिसानिर्थिश दिया है कि जो रिजर्वेशन है वो 50% से अधिक नहीं दिया जा सकता। अब हमारा जो केश चर रहा है वो हाई कोट में चर रहा है जो OBC के भाई बेहन है वो इसे लेकर थोड़े ड़रे हुए हैं। और वही वीडियो मैंने आठ महीने पहले इसलिए डाला था दोस्तों कि उस डर के साय से आप भार आ सके। आज वही कमेंट फिर आप कर रहे हैं कि सर अब ये सुप्रीम कोट में आ गया है तो हाई कोट में यदि आ गया तो हमारी जो लिष्ट होगा उसका क्या होगा वो गवर्मेंट जैसा दिसे निर्दिस करेगी दोस्तों वही होना है लेकिन मैं अपना वो पुराना वीडियो आपके साथ सेयर कर रहा हूं जो करीबन साथ आठ महीने पहले मैंने बनाये था और उसे आप देखें और समझें कि यदि जो सुप्रीम कोट का फैसला है इसके बाद हाई कोट में भी सुनवाई चल रही है उनका जो डिसीजन होता है तो उसका क्या असर आपकी जो है सूच पर पढ़ सकता है तो यह वीडियो करीबन आठ महीने पुराना है दोस्तों और किर्पया इसको समझने का प्रयास करें क्योंकि जो भी डॉक्यमेंट्स मैंने इसमें बता हैं वो आपको MP online पर या फिर जो भी कोट की गाइडलाइन से आइकोट की महाँ पर मिल जाएंगे द सुबह एक वीडियो लेकर आया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो हमारे सिक्षम मंत्री जी हैं उन्होंने वयान दिया है कि जब तक रिजर्वेशन का फैसलर नहीं आ जाता और जिसकी सुनवाई आपके आगामी 23 सितंबर को है तब तक हम आपकी वर्ग एक और वर हो जाएंगे इस बारे में बात करेंगे सेकेंड यह कोश्चन मेरे सामने आया दोस्तों कि अभी जो लिष्ट बनी है क्या वह 27 परसेंट जो रिजर्वेशन है OBC वह उसमें लागू है क्या साथ में जो 10 परसेंट EWS है क्या वह उसमें लागू है तो डेफिनेटली दौनों रिजर्वेशन लागू है उसके बारे में भी मैं आपको प्रूप के साथ बताऊंगा तो दोस्तों यह दो सवाल है क्या जो अभी लिष्ट बनी है उसमें 27 परसेंट OBC आरक्चन है डेफिनेटली है दोस्तों उसके बारे में हम जान लेते हैं इसके लिए हमें MP online के portal पर ज documents मिल जाएका जिसका हवाला मैं देने वाला हूं तो दोस्तों यह वह आदेस है भूपाल दिनांक 9 मार्स 2019 से निकला है जो कि आपके 27 परसेंट रिजर्वेशन को लागू करने के लिए दिया गया था और इसके आदेस अनुसारी आपके जो रिजर्वेशन है वह लागू कि कि अगया है जैसे कि इसमें आप नीचे देखेंगे जिससे आप यहां पर देख रहे हैं मूल अदिनियम की धारा चार में उप धारा दो में खंड एक में उप खंड का में सब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग 14 पिरतिसत के इस्तान पर सब्द और अंक अन्य वर्ग से 14 पिरतिसत के इस्तान पर सब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग में 27 पिरतिसत इस्ताबित किया जाए तो यह आप देख रहे हैं पॉइंट दोस्तों तो इसी के पॉइंट के आदार पर जो है आपकी लिष्ट बनाई गई है जिसमें आपके 27 परसंट OBC रिज देट किया गया दोस्तों और भो भी लागू किया अब जो सुनवाई चल रही है OBC केस पर 27 परसंट लागू है उसकी जो सुनवाई है दोस्तों वो 23 सितंबर को है जैसे यहां पर आप डेट देख रहा है तो यह आपकी आगामी डेट है दोस्तों थोड़ा सा मैं आपको के इसकी डिटिल दे दूं दोस्तों जो गवर्मेंट है उनका यह मानना है कि जो जनसंग क्या है OBC भाई बेनों की उसके इसाब से उन्होंने आरेक्षन डिसाइड किया है और वो 27 परसंट हो जाता है कोट ने जो संग्यान में लिया है वो इस इसाब से लिया है कि उनका कहना यह है कि 50% से उपर आप रेजर्वेशन नहीं दे सकते हैं यदि 27% लागू होता है तो जो रेजर्वेशन है टोटल वो 50% से उपर निकल जाता है तो उस इसाब से उन्होंने संग्यान में ले लिया है मैं यह किस आदार पर कह रहा हूं वो भी मैं आपको बताने वाला हूं तो दोस्तों जो OBC का आरक्षण पर सुनवाई चल रही है उसका जो संग्यान में लिया गया है यह बोडॉकिमेंट्स है जबलपूर है डेट आपकी देख रहा है आप 19.3.2019 है ना अब इसमें आप यदि ध्यान से देखेंगे दोस्तों इन लाइन नों को यदि आप ध्यान से देख रहे हैंगे दोस्तों तो यहाँ पर लिखा है कि 14% से 27% किया गया है और पहले से जो रिजर्वेशन है 11% है 20% है तो सबको यदि मिला दिया जाए दोस्तों यदि सबको जोड़ा जाए तो आप नीचे देख रहे हैं कि 63% हो जा जाए और उन्होंने जो तर्क रखा है वो यही रखा है कि जो जनसन क्या है उसके हसाब से हमने उन्हें रिजर्वेशन 27% दिया है कोट की सुनवाई यह चल रही है कि 50% से ऊपर रिजर्वेशन निकल गया है तो अब उनका क्या डिसिजन रहता है क्योंकि एक महीना जो है उन्होंने समिक्चा के लिए मांगा था जो आपके गवर्मेंट ने जो भी आंसर दिया है उसके लिए और अब आपकी जो अगली डेट है वो 23 सितंबर है दोस्तो तो दोस्तों पहला क्यों तो आपको मिल गया है कि क्या लिश्ट सकता 20% वो भी सी आरेक्चन के साथ बनी है जी हाँ बनी है सेकेंड जो आपका क्यों है क्या आरेक्चन कम होने से चाइन सूची वाले लोग भार हो जाएंगी अब यहां पर दोस्तों क्यों वासक चिन है कि यह कम होगा कि वही रहेगा यदि वही रहता है जो कि अभी बरतमान में है तो आपकी लिश्ट में कोई भी बदलाब नहीं होगा जैसी लिश्ट है उसी के साथ फिर काउंसलिंग सुरू हो जाएगी यदि कम किया जाता है जिसकी आप पूछ रहे हो लगातार कि यदि सर कम किया जाता है तो फिर क्या होगा फिर क्या लिश्ट में बदलाब होगा तो डेपनेटली जो नया आदेस प पिर्तिक्चा सूची है, दो चीजे आपकी डली हुई है MP online पर, अब मालों चाहिन सूची में कौन है, जिनके नमबर सबसे अच्छे आए, A+, हैं, एक और candidate है, जिसके A+, नमबर आए, उसके नीचे फिर A वाले हैं, जिनके नमबर थोड़े कम आए, पिर्तिक्चा सूची में क क्योंकि जो चाहिन सूची के नमबर हैं, उनसे इनके नमबर कम हैं, दोस्तों, तो यहां तक तो आपको clear हो गया हुआ, अब इसके बाद यदि reservation कम होता है, जैसे कि बहुत से भाईवयन के मन में संका चल रही है, तो क्या हम चाहिन सूची से भार हो जाएंगे, तो उसका हम एक उधारन देख लेते हैं, यदि सूची में बदलाब हुगा दोस्तों, क्योंकि अब यह confirm नहीं है, जब तक आपका फैंसला नहीं आ जाता, कुछ भी confirm नहीं है, तो यदि सूची में बदलाब हुगा, तो चाहिन सूची में कौन रह जाएंगे, जैसे दो सीटे हैं, तो 2 एप्लस, एप्लस वाली नंबर ले झाएंगे और जो यहाँपर चाहिन सूची में थे, यदि बदलाब हुगा, तो पिठतिक्चा सूची में जाएंगे, भार तब भी नहीं हो पिठतिक्चा सूची में, ठीक हैं, तो जो एप्लस, बीप्लस वाले हैं, जो कि पहले पर चर रहते उनकी जो रैंकिंग है वो थोड़ी सी नीची आजाएगी पिटिक्चा सूची से भार कौन से होंगे जो वॉडर पर हैं यानि कि जिनके नंबर नियम को भी बता देता हूं 28 2018 के आदेश अनुसार यह भी आदेश आपको नियोजन पिर्क्रिया के अंतरगत पोर्टल पर मिल जाएगा यह हमारा 28 2018 का आदेश है जिसके अनुसार आपकी नियोजन की पिर्क्रिया की जा रही है इसमें पेज नंबर पांच पॉइंट नंबर 28 2018 में लिखा एक अभ्यारती का नाम एक से अधिक नियुकता की सूची में समलित नहीं किया जाएगा और ताक उसके द्वारा दिये गए बिकल्प के मेरिट के किरम में एक बार चायन हो जाने के परशाथ उसी अभ्यारती का नाम अन्य नियुकता की सूची में समलित नहीं आ सकता है न दोस्तों दूसरा question ये मन में आ सकता है कि sir वर्ग एक की जितनी भी list आई थी उसमें सभी नाम repeat हुए है तो अभी जो नाम repeat हुए है दोस्तों वो तब हुए है जब आपका verification पूरा नहीं हुआ है जिस दिन आपका verification पूरा हो जाएगा और जो आपकी final list जारी होग आपके Epicệt JUST hurts कि अपके समगों कौद यह पर उनका child sushi में नाउया हो Education decision Department में लेकिन वो पिटिक्चा सूची में अपने नंबरों के अधर पर आये है तो वहाँ पर उनकी child sushi में नाम आने की चांसे सब से ज़्यादा है और जो पिटिक्चा सूची से जन्जाती विवाक की जो लिश्ट जारी होगी उसमें थीक है तो यह पूरा कैलकुलेशन था दोस्तों, अब यह कह national है, कि आप भार हो जाओगे तो ऐसा नहीं है यदि आपका चाहिन सुची में नाम है दोस्तों, तो आप अपने merit के आधार पर आए हो reservation यदि वही रहता है तो आपकी जो list डली है उसमें वो reservation पहले से ही लागू है list update नहीं होगी यदि reservation कम जादा होता है तो definitely फिर नई list डाली जाएगी और सहसाब से वो update हो जाएगी दोस्तों तो जो यदि आपका कम हो जाता है OBC भाइबेन हो गए या फिर अन जो case लगी हुए है जैसे कि आपके EWS पे भी एक लगा हुआ है तो उन लोगों का नाम पिर्तिक्चा सूची में आ जाएगा हाँ पिर्तिक्चा सूची पर जो border पर है वो जरूर भार हो जाएगी Education Department से लेकिन महाँ पर chance बनेंगे आपके जनजाती विवाग में जनजाती विवाग की जो list है वो फिर से update होती है जैसे आपका Education Department की final सूची जारी होगी, joining list जारी होगी उसके वाद जो उसमें नहीं आ पा रहा है वो जनजाती विवाग में जाब ले सकते हैं, उनकी joining हो सकती है दोस्तों तो ये वीडियो एक सूचना माते था आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए ताहे दिल से धन्नवाद